हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज हम डिस्कस करेंगे Teaching Aptitude and Attitude के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली आपको आगामी HPU B.Ed Entrance 2023 के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स, अगर आप HPU B.Ed Entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HPU B.Ed Entrance के रिलेटेड 80 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। पिछले कल ही हमने करंट अफेयर्स की एक वीडियो, करंट अफेयर्स के करंट अफेयर्स की एक वीडियो लाई थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। वहाँ पर आपको अप्रैल और मई मंथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। Instagram आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 132 में बोला गया कि विद्यार्थियों को किसका व्यवहार सबसे अधिक प्रभावित करता है, which behaviour affects the student the students the most. तो विद्यार्थियों को किसका व्यवहार जो है वो सबसे अधिक प्रभावित करता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 132 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, अध्यापक का जो व्यवहार होता है वो विद्यार्थियों को सबसे अधिक प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, दैट ऑफ अ टीचर। तो फ्रेंड्स, आपने याद रखना है जब भी आपने Teaching Aptitude और Attitude के क्वेश्चंस एग्जाम में सॉल्व करने हैं तो ये क्वेश्चन जो है होते हैं वो अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं और आपने खुद को एज अ पॉजिटिव वे में पॉजिटिव वे में रखकर ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और खुद को as a teacher as a teacher रख के आपने ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और, और हर एक ऑप्शन को कम से कम दो या तीन बार आपने रीड ज़रूर करना है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो होते हैं वो अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं। क्वेश्चन ऑप्शन जो होते हैं वो लगभग सिमिलर ही होते हैं, तो आपने एक ऑप्शन को दो या तीन बार तो ज़रूर रीड करना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 133 में बोला गया है कि किस पद्धति द्वारा विद्यार्थी जो हैं वो सबसे अधिक सीखते हैं, by which method students learn to the maximum. तो किस पद्धति द्वारा विद्यार्थी जो हैं वो सबसे अधिक सीखते हैं। क्वेश्चन नंबर 133 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, अपने आप करके, बाय डूइंग थेमसेल्व्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। खुद करके, अपने आप करके द्वारा विद्यार्थी जो है वो सबसे अधिक सीखते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 134 पे चलते हैं। शिक्षा के मानकों के उत्थान के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा अति आवश्यक है? In order to raise the standards of education which one of the following statement is vital. तो शिक्षा के मानकों के उत्थान के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा जो है वो काफ़ी अति आवश्यक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 134 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, विद्यार्थियों का लगातार मूल्यांकन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। कंटिन्यूस इवैल्यूएशन ऑफ स्टूडेंट्स जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। शिक्षा के मानकों के उत्थान के लिए विद्यार्थियों का जो लगातार मूल्यांकन है, कंटिन्यूस इवैल्यूएशन जो है स्टूडेंट का, वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, अति आवश्यक है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 135 में बोला गया कि the major objective of education is, तो शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है? तो शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है आपको पता है, विद्यार्थियों की आंतरिक योग्यताओं को उभारना जो है वो मेजर ऑब्जेक्टिव है एजुकेशन का। Developing inherent abilities of students जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है option number C. Question number 136 पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि यदि कोई विद्यार्थी कक्षा में आपका उपहास करता है तो आप क्या करेंगे? If a student laughs at you in the class what will be you do. यदि कोई विद्यार्थी जो है आपकी कक्षा में आपके ऊपर हंसता है, सॉरी आपके ऊपर नहीं हंसता, क्लास में हंसता है, तो आप क्या करोगे? तो क्वेश्चन नंबर 136 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो आप उसे अनुभव कराएंगे कि ऐसा करना उचित नहीं है, make him realise that it is not a good thing. तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगर कोई विद्यार्थी आपकी कक्षा में उपहास करता है, हंसता है, तो आप क्या करेंगे? उसे अनुभव कराएंगे कि ऐसा करना उचित नहीं है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 137 पे चलते हैं। सभी अध्यापकों को विद्यालय समय पर पहुंचना चाहिए, क्यों पहुंचना चाहिए? All the student, all the teacher must reach school in the time because, तो सभी विद्या अध्यापकों को विद्यालय समय पर पहुंचना चाहिए, क्यों पहुंचना चाहिए? क्योंकि इससे विद्यार्थियों में अनुशासन की भावना आती है, इससे विद्यार्थी समय के महत्व को समझेंगे, विद्यार्थी भी समय पर पहुंचेंगे। तीनों ऑप्शन सही हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, उपरोक्त सभी। It includes discipline among students, students will understand the value of time, students will also reach in time. तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 138 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 138 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें बोला है कि suppose you are a lady teacher, some of men's teachers start harassing and criticising you, what will you do. तो मान लीजिए आप एक अध्यापिका हैं, कुछ पुरुष अध्यापक आपको प्रताड़ित करते हैं और आपकी आलोचना करते हैं, तो आप क्या करेंगे? तो मैंने आपको पहले ही बोला है कि ये जो क्वेश्चन होते हैं अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं। खुद को आपने इन क्वेश्चन को जब सॉल्व करना है तो खुद को एज अ टीचर रख के आपने ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो क्वेश्चन में बोला गया कि आप एक अध्यापिका हैं, मान लीजिए आप एक अध्यापिका हैं, कुछ पुरुष अध्यापक जो हैं वो आपको प्रताड़ित करते हैं, आपकी आलोचना करते हैं, तो आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे, आप ऐसे व्यवहार का कारण जानने हेतु उनसे व्यक्तिगत रूप से बात करेंगे। Take to them personally about the cause of such behaviour. Option number D इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आप ईंट का जवाब पत्थर से नहीं देंगे, आप उनसे झगड़ा करेंगे ये भी नहीं करना है, प्रधानाचार्य को सूचित करेंगे ये भी नहीं करना है, आप उनसे व्यक्तिगत रूप से बात करेंगे कि आप इस, आप ऐसा व्यवहार क्यों कर रहे हैं। तो आप क्या करोगे, आप take to them, talk to them personally about the cause of such behaviour.
क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस में बोला गया कि suppose a student is not able to understand and your point of view in the class. तो मान लीजिए कि कोई विद्यार्थी कक्षा में आपके दृष्टिकोण को समझने में असक्षम है तो आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे? क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है। आप तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक जब तक वे पूरी तरह से समझ ना ले। You will not move ahead unless and until the students has fully understood. तो आपकी कक्षा में विद्यार्थी कोई विद्यार्थी कक्षा में आपके दृष्टिकोण को समझने में असक्षम है तो आप क्या करेंगे? आप तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे जब तक वे पूरी तरह से समझ ना ले। You will not move ahead unless and until the students has fully understood. Question number 140 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 140 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बोला गया कि यदि आप स्कूल के प्रधानाचार्य के निकटतम है तो आप हमेशा क्या करेंगे? If you are close to the head of the school you will always. मान लीजिए कि आप स्कूल के प्रधानाचार्य के निकटतम हैं तो आप हमेशा क्या करेंगे? तो आप अपने विषय, विद्यार्थियों और अध्यापन पर केंद्रित रहेंगे। Concentrate on your subject, students and teaching, ना कि आप चापलूसी पर केंद्रित रहेंगे, ये आपने कभी नहीं करना है। दूसरे अध्यापकों को धमकाएंगे, ये भी नहीं करना है। विद्यालय में राजनीति करेंगे, ये तीनों नहीं करने हैं आपने। आप क्या करोगे? मान लो आप स्कूल के प्रधानाचार्य प्रिंसिपल के आप निकटतम हो तो आप हमेशा क्या करेंगे? अपने विषय अपने विषय अपने सब्जेक्ट पे, विद्यार्थी और अध्यापन पर ही केंद्रित रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 141 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 141 जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है कि parent teacher meeting is important because it gives platform. तो अभिभावक शिक्षक मीटिंग महत्वपूर्ण होती है क्योंकि ये मंच प्रदान करती है। तो आपको बताया जो पे अभिभावक शिक्षक मीटिंग जो होती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। क्यों होती है? क्योंकि ये प्रोग्रेस रिपोर्ट पर चर्चा करने के लिए ज़रूरी होती है। अभिभावकों से मिलने के लिए भी ये महत्वपूर्ण होती है। समस्याओं का समाधान करने के लिए भी ये इंपॉर्टेंट होती है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ऑल ऑफ the above जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Parent teacher meeting is important because it gives platform to discuss the progress report, to meet the parents of the students, to give solution of the problems. तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 142 पे चलते हैं। Doctor A P J Abdul Kalam is respected for. तो doctor A P J Abdul Kalam को सम्मान दिया जाता है, किस लिए दिया जाता है? आपको पता है ये एक महान वैज्ञानिक व प्रतिबद्ध अध्यापक होने के नाते doctor A P J Abdul Kalam ji को सम्मान दिया जाता है, being a great scientist and committed teacher. तो आपको पता होगा doctor A P J Abdul Kalam ji तो भारत के राष्ट्रपति भी थे। इन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। जीके में ये क्वेश्चन कभी पूछ लिया जाता है कि मिसाइल मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है।
क्वेश्चन नंबर 143 पे चलते हैं। Which type of education is most needed in today world. तो आज के विश्व में किस प्रकार की शिक्षा जो है वो सबसे अधिक आवश्यक है, सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? तो आपको पता है सेक्स एजुकेशन जो है वो भी आज के ज़माने में ज़रूरी है, मॉरल एजुकेशन जो है वो भी ज़रूरी है, कंप्यूटर एजुकेशन भी ज़रूरी है। तो ऑल ऑफ the above जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। आज के विषय में यौन शिक्षा, नैतिक शिक्षा, कंप्यूटर शिक्षा, ये तीनों शिक्षा जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 144 में बोला गया कि for maintaining discipline in the school what should be done by teacher. तो विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने के लिए एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने के लिए एक अध्यापक को विद्यार्थियों को सकारात्मक शैक्षिक व्यवहार के लिए प्रेरित करना चाहिए। The the students should be motivated for positive educational behaviour. तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 145 पे चलते हैं। In your opinion who is the most respected teacher. तो आपकी राय में कैसे अध्यापक को सबसे अधिक सम्मान दिया जाता है? तो मैंने आपको बोला है कि आपने ये एज अ पॉजिटिव वे में करने हैं क्वेश्चन, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं। तो आपकी राय में कैसे अध्यापक को सबसे अधिक सम्मान दिया जाता है? तो आपको पता है जिसे विषय का को पढ़ाने का पूर्ण ज्ञान हो, who is knowledgeable to the teach the subject. तो है जिस अध्यापक को विषय को पढ़ाने का पूर्ण ज्ञान हो, आपकी राय में उस अध्यापक को सबसे अधिक सम्मान दिया जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। The main reason of truancy जो है, भगोड़ेपन का जो असली कारण है वो क्या है? तो भगोड़ेपन का जो कारण है वो आपको पता है, पढ़ाई में रुचि ना होना एक मुख्य कारण है, नशाखोरी जो है वे भी एक मुख्य कारण है, अध्यापक का कक्षा में रुचि पैदा करने में असक्षम होना ये भी जो है भगोड़ेपन का असली कारण है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। उपरोक्त सभी, lack of interest in studies, drug addiction, teacher inability to create interest in the class, तीनों रीज़न है किसके, भगोड़ेपन के। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस पे चलते हैं। A teacher must take interest in research because, तो एक अध्यापक को शोध कार्य में रुचि लेनी चाहिए। क्यों रुचि लेनी चाहिए? तो आपको पता है इससे ज्ञान बढ़ता है। To the develop this develops the knowledge base. अध्यापक व्यस्त रहता है, the teacher remains busy. अध्यापक निरंतर नई खोज के बारे में जानकारी हासिल करता रहता है, the teacher keeps on learning about new discoveries. तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 148 पे चलते हैं। A child who can not work at pace with the children of same age is called. तो एक बालक जो अपनी कक्षा के अन्य बालकों की तरह कार्य नहीं कर पाता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो आपको पता है उसे क्या, उसे उसे क्या कहा जाएगा? उसे पिछड़ा बालक कहा जाएगा। बैकवर्ड चाइल्ड जो है उसे कहा जाता है। A child who can not work at pace with the children of same age is called backward child. Question number एक सौ उनचास पे चलते हैं। Which of the following leads the the to stress in the exams. तो निम्नलिखित में से किन कारणों से परीक्षा में तनाव उत्पन्न होता है? तो किन कारणों से परीक्षा में तनाव उत्पन्न होता है? तो आपको पता है चिंता से परीक्षा में तनाव उत्पन्न होता है, तैयारी ना होना भी, तैयारी ना होना भी परीक्षा में तनाव उत्पन्न करता है, विषयों की कम समझ होना ये भी परीक्षा में तनाव उत्पन्न करता है। तो एन एक्स टी हो गया, एन एक्स टी अनप्रिपेयर प्रिपेयर्डनेस हो गया, less understanding of the subject, ये तीनों रीज़न जो हैं वो आपके परीक्षा में तनाव के मुख्य कारण है। तो ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 150 में बोला गया कि as a teacher you will give the extra marks to those students. तो एक अध्यापक होने के नाते आप उन छात्रों को अतिरिक्त अंक देंगे। तो किन छात्रों को आप अतिरिक्त अंक देंगे? तो जो इसके पात्र होंगे, who deserve it. तो आप एक अध्यापक होने के नाते उन छात्रों को अतिरिक्त अंक देंगे जो इसके पात्र होंगे, who deserve it. तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 111 में बोला कि राष्ट्रीय एकता बढ़ेगी यदि, तो national unity will grow if. तो राष्ट्रीय एकता कब बढ़ेगी? जब अध्यापक अपने देश में कहीं भी नौकरी करता है तब राष्ट्रीय एकता बढ़ेगी। A teacher serves in his country anywhere. Option D जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 112 पे चलते हैं। Assessment of students is necessary because. तो विद्यार्थियों का जो मूल्यांकन किया जाना आवश्यक है, क्यों आवश्यक है? क्योंकि आपको पता है ये विद्यार्थियों की उपलब्धियों को मापने में सहायक होता है। It helps to measure the achievements of students. तो असेसमेंट जो है विद्यार्थी का मूल्यांकन किया जाना जरूरी है क्योंकि ये विद्यार्थियों की उपलब्धियों को मापने में काफ़ी सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर 113 पर चलते हैं। According to right to education act admission of children to a particular class has been proposed on the basis of. तो शिक्षा का जो अधिकार अधिनियम के अनुसार बच्चों का किसी विशिष्ट कक्षा में प्रवेश का प्रस्तावित आधार है। तो क्या आधार है ये आपको पता होगा। ये बालक का सामाजिक व आर्थिक स्तर जो है, socio economic status of the child जो है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 114 पे चलते हैं। In your opinion a successful teacher is one who. तो आपकी राय में एक कामयाब अध्यापक कौन है? वे है जो क्या करता है? तो आपको पता है एक कामयाब अध्यापक वे है जो विद्यार्थियों के विकास में गहरी रुचि रखता है। Take keen interest in the progress of students जो है। In your opinion a successful teacher is one who.
Takes keen interest in the progress of students. Option number C जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 115 पे चलते हैं। बाल केंद्रित शिक्षण विधि का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है? The main objective of child centre education is. तो बाल केंद्रित शिक्षण विधि का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या है? वो छात्रों में मुक्त वातावरण में सीखने की योग्यता का विकास करना, छात्रों में स्वतंत्र कौशलों का विकास करना, छात्रों में आत्मविश्वास एवं आत्मनिर्भरता का विकास करना जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। The main object of child centre education is to develop ability to learn in the free environment, to develop free skills in students, to develop self confidence and self dependence. तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 116 में बोला गया कि before going to a class a teacher must prepare a list of teaching points because. तो कक्षा में जाने से पहले विद्या अध्यापक को शिक्षण बिंदु बनाने चाहिए। तो क्यों बनाने चाहिए? क्योंकि ये शिक्षण कार्य को अधिक प्रभावशाली बनाने में सहायक होते हैं। It helps to make teaching more effective. Question number 117 पे चलते हैं। In your opinion which of the following is a most is is a must at the residence of every teacher. तो आपकी राय में प्रत्येक अध्यापक के घर पर निम्नलिखित में से किस चीज़ का होना जो है वो काफ़ी ज़रूरी है? तो आपको पता है वहाँ पर लाइब्रेरी भी होनी चाहिए, टेलीविज़न भी होना चाहिए, अच्छी तरह से सजा हुआ मेहमान कक्ष होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। A library, a television, a well decorated drawing room जो है एंड ऑल ऑफ the above इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 118 पे चलते हैं। In in your opinion the work of teacher organisation is. तो आपकी राय में एक अध्यापक संगठन का जो काम है वो क्या है? तो आपको पता है इसमें इसमें पर सेमिनार करना जो है वो अध्यापक संगठन का काम है। अध्यापकों की विभिन्न समस्याओं पर विचार विमर्श करना ये भी अध्यापक संगठन का काम है। ज़रूरतमंद अध्यापकों की सहायता करना यह भी अध्यापक संगठन का काम है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ऑल ऑफ the above जो है। क्वेश्चन नंबर 119 पे चलते हैं। Suppose your son wants to go for teaching profession. मान लीजिए आपका पुत्र शिक्षण व्यवसाय अपनाना चाहता है तो आप क्या करोगे? तो आप क्या करोगे? आप उसके शिक्षक बनने के चुनाव को सहमति देंगे। You will agree to his choice to become a teachers. Question number 120 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 120 में बोला गया कि एक अध्यापक का पहनावा होना चाहिए। The dress of a teacher should be. तो एक अध्यापक का जो पहनावा होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए? आपको पता है साधारण परंतु आकर्षक होना चाहिए, simple but attractive. The dress of a teacher should be simple but attractive. Question number 121 पे चलते हैं। How will you help the children of your relatives who study in your school. तो आप अपने रिश्तेदारों के बच्चों जो आपके विद्यालय में पढ़ते हैं की सहायता किस प्रकार से करेंगे? तो मैंने आपको बोला है ये क्वेश्चन जो होते हैं वो अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होते हैं। आपने खुद को एज अ टीचर रख के ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो आप क्या करोगे? आपके रिश्तेदारों के बच्चे आपके विद्यालय में पढ़ते हैं तो आप उन्हें अधिक परिश्रम करने के लिए कहेंगे। You will make them work hard.
क्वेश्चन नंबर 122 पे चलते हैं। कक्षा में पढ़ाते हुए प्राय आप पाते हैं कि आपके विद्यार्थी आपको नहीं सुन रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए? While teaching in your class usually you will find that your students are not listening to you, तो you should. तो कक्षा में पढ़ाते हुए प्राय आप पाते हैं कि आपके विद्यार्थी आपको नहीं सुन रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? तो आप अपने पढ़ाने के तरीके को बदलेंगे, change your method of teaching, ना कि विद्यार्थियों की पिटाई करेंगे, बिना किसी परवाह के पढ़ाते रहेंगे, ऐसा भी नहीं करना है। पढ़ाना रोक दें और कक्षा से बाहर आ जाएं, ऐसा भी नहीं करना है। आपने क्या करना है, आपने अपने पढ़ाने के तरीके को बदलना है। क्वेश्चन नंबर 123 पे चलते हैं। Should education be the same for the both, both the poor and the rich. तो क्या अमीर और गरीब के लिए एक जैसी शिक्षा होनी चाहिए? तो हाँ, अमीर और गरीब के लिए एक जैसी शिक्षा होनी चाहिए। Yes, education should be same for the poor and the rich. तो क्वेश्चन में बोला गया है कि अमीर और गरीब के लिए एक जैसी शिक्षा होनी चाहिए, तो हाँ, अमीर और गरीब के लिए एक जैसी शिक्षा होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 124 पे चलते हैं। यदि आपके विद्यालय के कुछ अध्यापक एक अलग समूह बनाते हैं तो आप क्या करेंगे? If some of the teachers in your class is in your school form a separate group, what will you do? तो आप क्या करोगे? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, अध्यापक प्रधानाचार्य को आप सूचित करेंगे, will inform the principal. Question number 126 पे चलते हैं। To improve the pass percentage of your students you require. अपने विद्यार्थियों का पास प्रतिशत सुधारने के लिए आपको क्या करना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 125 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी, कठिन परिश्रम और अन्य शिक्षण सुविधाएँ, hard labour and the other teaching facilities जो है वो आप रिक्वायर करेंगे। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 126 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 126 में बोला गया कि आप अध्यापक क्यों बनना चाहते हैं, why do you want to become a teacher. तो ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। तो आप, मैं देश के निर्माण में युवा बुद्धि का प्रयोग करना चाहता हूँ, इसलिए मैं अध्यापक बनना चाहता हूँ। I want to use the young brain to build the nation जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 127 पे चलते हैं। आजकल छात्रों द्वारा कक्षा अध्यापन में रुचि न ले, लेने का मुख्य कारण क्या है? What is the main reason to to of students not making interest in classroom teaching at present. तो इसका जो कारण है वो क्या है वो आपको पता है, कक्षा का रुचिकर वातावरण, पाठ्यक्रम का विद्यार्थियों की मनोवैज्ञानिक मांग के अनुसार न होना, त्रुटिपूर्ण त्रुटिपूर्ण परीक्षा प्रणाली जो है, ये तीनों रीज़न जो है वो अध्यापक आजकल छात्रों द्वारा कक्षा अध्यापन में रुचि न लेने का मुख्य कारण है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 128 पे चलते हैं। Why should text book be change after some time. तो पाठ्य पुस्तकों को, को कुछ समय के बाद क्यों बदल देना दिया जाना चाहिए? तो आपको पता है कि ज्ञान में बदलाव, ज्ञान में बदलाव के कारण ये आवश्यक है कि पाठ्य पुस्तकों को कुछ समय के बाद बदल देना चाहिए। It is necessary with change of knowledge. Question number एक सौ उनतालीस पे चलते हैं। Environmental, environment education is necessary in school. विद्यालयों में परीक्षा पर्यावरण शिक्षा जो है वो अनिवार्य है। क्यों अनिवार्य है? क्योंकि ताकि विद्यार्थियों में पर्यावरण बोध पैदा किया जा सके, ताकि पर्यावरणविदों का मनोबल बढ़ाया जा सके, ताकि विद्यार्थियों को पर्यावरण ज्ञान का बोध कराया जा सके। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 130 में बोला गया कि भारत में नैतिक मूल्यों की जो गिरावट का मुख्य कारण है, the main cause of moral degradation in India is because. तो भारत में जो नैतिक मूल्यों की गिरावट का जो मुख्य कारण है वो क्या है? तो आपको पता है इसका जो कारण है वो अवैज्ञानिक प्रवृत्ति है एंड साइंटिफिक टेंडेंसीज जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सॉरी, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, भौतिकवादी मनोवृत्ति जो है वो भारत में नैतिक मूल्यों की गिरावट का मुख्य कारण है। मटेरियल, मटेरियलिस्टिक एटीट्यूड जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी और समाज, विद्यार्थी और समाज दोनों के लिए वर्तमान में किसकी शिक्षा लाभप्रद है? Which type of education is beneficial for students and society both at present. तो क्वेश्चन नंबर 131 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, रोजगार के अनुकूल व्यावसायिक शिक्षा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड प्रोफेशनल एजुकेशन जो है वो विद्यार्थी और समाज दोनों के लिए वर्तमान में शिक्षा जो है वो लाभप्रद है। रोजगार, विद्यार्थी और समाज दोनों के लिए वर्तमान में रोजगार के अनुकूल व्यावसायिक शिक्षा जो है, एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड प्रोफेशनल एजुकेशन जो है वो काफ़ी लाभप्रद है, काफ़ी बेनिफिशियल है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने Teaching Aptitude and Attitude के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए। मेनली आज हमने 40 क्वेश्चन, आई थिंक चार फोर्टी प्लस क्वेश्चन आज हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं, जो आपको आने वाले exam HPU B.Ed. Entrance में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन जो होते हैं Teaching Aptitude and Attitude के, ये अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। आपने खुद को जब भी ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो खुद को as a teacher, as a positive way में ही आपने क्वेश्चन करने, करने हैं और हर एक क्वेश्चंस को कम से कम 2 या 3 बार तो रीड जरूर करना है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।